जय हिंद दोस्तों, New_maths_study में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम द्विघात समीकरण का गुणनखंड निकालना सिखलाने वाले हैं। तो यदि आप द्विघात समीकरण का गुणनखंड एकदम बेसिक से सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि आज के हम इस वीडियो में एक भी कॉन्सेप्ट छोड़ने वाले नहीं हैं। तो आज का यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए हम द्विघात समीकरण का गुणनखंड निकालना सिखलाते हैं। तो चलिए जैसे में हम कोई द्विघात समीकरण यहाँ पर ले लेते हैं। तो देखिए वह द्विघात समीकरण हम लिए हुए हैं कुछ इस प्रकार से है। देखिए चालीस एक्स स्क्वायर प्लस एक्स माइनस छः। देखिए इस गुणनखंड को बनाएंगे और बनाते हुए आपको सिखलाएंगे। तो चलिए देखिए सबसे पहले ध्यान देना होता है कि देख लेना होता है कि यह कितना पद में द्विघात समीकरण दिया हुआ है। तो यह तीन पद में दिया हुआ है। पहला पद है चालीस एक्स स्क्वायर और दूसरा पद है एक्स और तीसरा पद है माइनस छः। अब देखिए अब क्या करना होता है, पहले वाले पद से और अंतिम वाले पद में क्या कर देना होता है कि गुणा कर देना होता है, यानी कि चालीस एक्स स्क्वायर से माइनस छः में हम गुणा कर देंगे तो कितना आ जाएगा। यहाँ पर हम बतला रहे हैं, गुणा अगर करेंगे देखिए तो चालीस एक्स स्क्वायर गुणे माइनस छः में जब आप गुणा करेंगे तो आएगा माइनस दो सौ चालीस एक्स स्क्वायर, यही आएगा। तो अब आपको क्या करना है, इस माइनस को और एक्स स्क्वायर को भूल जाना है और 240 का अभाज्य गुणनखंड करना है। तो चलिए करिए। तो 240 का जब हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे, यहाँ पर ध्यान दीजिए, तो इसे हम कटाएंगे, पहले दो से कटाते हैं। तो दो से कटाएंगे तो यह 120 बार में कट जाएगा। अब चलिए ध्यान दीजिए, अब 120 को दो से कटाएंगे तो यह 60 बार में कट जाएगा और 60 को दो से कटाएंगे तो यह 30 बार में कट जाएगा और 30 को दो से कटाएंगे तो यह कितना बार में कट जाएगा, 15 बार में कट जाएगा। अब चलिए 15 को एक बार में ही कटा देते हैं क्योंकि हमारा गुणनखंड आ चुका है। आप ध्यान देते होंगे तो कटा भी सकते हैं, तो कोई गलत होने वाला नहीं। देखिए कैसा आ गया। अब गुणा कीजिए, दो दो निके चार, चार दूनी आठ, आठ दूना सोलह। देखिए सोलह में ले आप जब पंद्रह को घटाएंगे तो एक आ जाएगा। यानी कि देखिए सबसे पहले क्या करना है, पहले वाले और अंतिम वाले पद में गुणा कर लेना होता है और गुणा करके उसका गुणनखंड करना होता है और देखना होता है, ऐसे दो गुणनखंड निकालना होता है कि जोड़ने या घटाने पर बीच वाला पद आ जाए, यानी कि यह एक्स है ना तो एक पद आए, क्योंकि इसको सेट करना है दूसरे फॉर्म में। तो चलिए हम तो गुणनखंड निकाल दिए सोलह और पंद्रह। सोलह में ले जब पंद्रह को घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। तो हमारा गुणनखंड मिल चुका है। तो चलिए ध्यान दीजिए, तो यहाँ पर हम इसको हल करते हैं और आपको बतलाते हैं। चलिए ध्यान दीजिएगा, देखिए इसको लिखेंगे चा, इसको तो इसी तरह लिख देंगे चालीस एक्स स्क्वायर। अब देखिए यह प्लस एक्स है ना, तो प्लस एक्स नहीं लिखेंगे, प्लस सोलह एक्स माइनस पंद्रह एक्स, अब इसे माइनस छः इसी तरह रहने देंगे। अब देखिए इस सोलह एक्स में ले पंद्रह एक्स को घटाइए, देखिए एक्स आ जाएगा, तो कोई अंतर पड़ा कोई नहीं। इसको जब हल करेंगे बीच वाले पद को, बीच वाले दोनों पद को हल करेंगे तो यही आ जाएगा। लास्ट में माइनस छः है और शुरुआत में चालीस एक्स स्क्वायर है तो यही आ जाएगा।
यानी कि इसको जब हल करेंगे तो पुनः पहले वाले रूप में आ जाएगा, तो कोई असर नहीं पड़ेगा। अब चलिए, अब यहाँ पर ध्यान देना है। अब इस चालीस एक्स स्क्वायर में और प्लस सोलह एक्स में कॉमन निकालना है। तो इसमें भी आठ है, आठ पाँच चालीस और आठ दूना सोलह, और एक्स तो दोनों में दिख ही रहा है, तो हम आठ एक्स कॉमन कर लेंगे। तो ध्यान दीजिए, हम कर रहे हैं आठ एक्स कॉमन कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्या बचेगा, पाँच एक्स प्लस दो। देखिए आठ दूना सोलह होता है और एक्स तो निकल चुका है। अब देखिए इसमें क्या करेंगे, इसमें माइनस तीन कॉमन कर लेंगे। तो चलिए करिए, माइनस जब तीन कॉमन करेंगे, देखिए तो यहाँ पर ध्यान दीजिए माइनस तीन कॉमन कर रहे हैं ना, तो माइनस तीन जब हम यहाँ पर कॉमन करेंगे तो अंदर बच जाएगा पाँच एक्स, और देखिए बाहर जब माइनस होता है तो अंदर का चिन्ह बदल जाता है, तो बाहर माइनस तीन कॉमन किए हैं तो अंदर क्या है माइनस है ना, तो प्लस हो जाएगा, और तीन दूनी छः होता है तो यहाँ पर दो बच जाएगा आसानी से। अब देखिए यहाँ पर आप लोगों को अब ध्यान देना है। देखिए अब देखिए पाँच एक्स प्लस दो, पाँच एक्स प्लस दो, यह मान समान है ना, तो इसको एक बार हम कॉमन कर लेते हैं। तो चलिए कीजिए यहाँ पर कॉमन, पाँच एक्स प्लस दो को कॉमन कीजिए तो यहाँ पर बच जाएगा आठ एक्स और यहाँ पर बचेगा माइनस तीन। तो यही हम लोगों का गुणनखंड आ जाएगा, यही हम लोगों का आंसर आ जाएगा। यानी जब का इसका गुणनखंड कीजिए तो आपका इतना ही गुणनखंड आएगा। सबसे पहले क्या करना होता है, ध्यान दीजिए, सबसे पहले क्या करना होता है द्विघात समीकरण का गुणनखंड ज्ञात करते वक्त सबसे पहले पहले और अंतिम पद में गुणा कर लेना होता है। और देखिए पहले और अंतिम पद में गुणा करना होता है और देखना होता है कि जो बीच वाला पद है, पहले वाले अंतिम वाले में गुणा किए हैं उसका गुणनखंड ऐसा निकालना है कि इसको जोड़ने या घटाने पर बीच वाला पद आ जाए, यह बीच वाला पद आ जाए। तो देखिए हम सेम उसी तरह किए तो हमारा गुणनखंड मिल गया सोलह एक्स माइनस पंद्रह एक्स। देखिए घटाइए तो एक्स आ जा रहा है। अब क्या कर देना है, यहाँ पर कॉमन निकाल देना है और पुनः यदि यह मान आपका समान है यानी कि इस जगह पे, तो आप जानिएगा कि आपका गुणनखंड एकदम सही है। और यह मान आपका समान यदि न आए ना तो जानिएगा कि गलत है, क्योंकि समान आएगा नहीं तो आप कॉमन नहीं ले सकते हैं, इसलिए आपका गुणनखंड गलत हो जाएगा। तो इस प्रकार से आसानी से बनाया जा सकता है। तो चलिए हमको उम्मीद है कि यदि इस वीडियो को पूरा देखे होंगे तो आपको समझ में आ गया होगा कि द्विघात समीकरण का गुणनखंड किस प्रकार से ज्ञात किया जा सकता है। अगर थोड़ा भी कन्फ्यूजन हुआ होगा तो इस वीडियो में कमेंट कर दीजिएगा। इस वीडियो के नीचे एक कमेंट बॉक्स लिखा होगा, उसमें कमेंट कीजिए, ज़रूर कीजिएगा कि हमें यह कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया, ताकि अगला वीडियो जब हम बनाएं तो उसमें हम अपने ओर से पूरा समझा कर आपको बतला दें। तो चलिए, यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर ऑल बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि अगला वीडियो जब भी हम अपलोड करें तो नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुंच जाए।